आइए हम अवलोकन करते हैं सर के साथ कि कौन कौन सी किस्में और हैं। ये DBW 222 देख सकते हैं आप, DBW 222 और 303 का कद आ, हमें लगभग एक समान लग रहा है, कोई ज़्यादा वेरिएशन नहीं है। तो सर आगे भी देखें तो एक सौ सतासी भी है ये
जी जी।
DBW एक सौ सतासी। ये तीनों में थोड़ा सा मुझे 222 की हाइट हल्की सी ज़्यादा लगी है, हालांकि फुटाप भी बहुत ज़्यादा है। तो अक्सर सुनने में आया था पिछले साल कि एक सौ सतासी का फुटाप ज़्यादा है, लंबाई ज़्यादा है। तो ये तीनों ही लगभग एक जैसी हैं, कुछ विशेषता बताएंगे आप?
हमारी जो किस्में अमूमन इस काल में डेवलप होती हैं उनका जो लंबाई होता है औसतन पचानवे सेंटीमीटर के इर्द गिर्द ही होता है, एक आध सेंटीमीटर आगे पीछे होती हैं। अब इन तीनों किस्मों में अलग अलग विशेषताएं हैं। जैसे आप अगर मान के चलें कि DBW 222 का जिक्र आपने अभी किया था, तो इसमें एक बड़ी खासियत यह है कि एक तो ये सभी जो रस्ट हैं प्रकार के, दोनों प्रकार के, उनसे प्रतिरोधी क्षमता है। और पिछले साल किसानों ने, जैसा आपको महसूस हुआ होगा कि मौसम बड़ा ख़राब था, तो उस समय एक DBW 222 जिन जिन किसानों ने लगाई थी अपने यहाँ पर, उनमें लॉजिंग बिल्कुल नहीं आई थी। तो ये लॉजिंग टॉलरेंस भी दोनों किस्मों के मुकाबले में थोड़ी सी ज़्यादा है, मैं ऐसा कहूँगा। हालांकि लॉजिंग टॉलरेंस तीनों में है, लेकिन चूंकि बाली का भार बहुत ज़्यादा होता है एक सौ सत्तासी में दाना भरने के बाद और 303 में, तो हो सकता है कि अगर बहुत तेज़ हवा चलती है और आप पानी दे दें तो थोड़ा बहुत पौधे झुक सकते हैं। लेकिन मैं ऐसा मानता हूं कि तीनों बहुत ही सर्वश्रेष्ठ किस्में हैं हमारी।
सर ने बोला कि अभी 222 जो है ये तुलनात्मक लॉज नहीं करेगी, ये गिरेगी नहीं। मैं इन वैरायटीज़ को साहब के सौजन्य से थोड़ा थोड़ा ट्रायल में मेरे को बीज मिला था, पिछले तीन साल से मैं फॉलो करता आ रहा हूँ। और उत्तरी भारत के विशेष रूप से पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और तराई जो हिमाचल का एरिया है, ऊना है, सिरमौर है, फुट हिल ऑफ शिवालिक्स, वहाँ के लिए मैं पर्सनली भी बहुत स्ट्रांगली इसको रिकमेंड करता हूँ। सर ने भी इसको इंडोर्स किया है कि ये बहुत ही अच्छी किस्में हैं।